हलो एवरीबन मैं हूँ विक्रम जी असिस्टन प्रोफेसर और आज हम बात करेंगे हमारी अरिजिनल डिविजिन ओफ हिमालयास की जो पार्ट सेकिंड है आपके जिमॉफिक रिजिन का इंडिया के दिखे ये बहुत इंपॉर्डन कोशन है इन कंटेक्स्ट ओफ आपके स्क्रीनिंग एग्जाम्स में यूजिसी नेट या फिर आप जब भी कभी बहुत डिटेल्ड अगर तयारी कर रहे हैं जो आपको कहीं न कहीं चीजें हेल्प कर पाएंगे तो बात आ रही है प्रारेदेशिक जो हमारा अपना विभाजन किया गया है हिमाल्याज का उसके बारे में क्या नी प्रदेश के अधार पर हिमाल्याज को वर्कृत किया गया था चलिए शुरू करते हैं तो देखिए आप स्क्रीन पे राइट टॉप कॉर्णर में एक वेक देखने को मिल रहा है फोर डिविजिन में यहां पर डिवाइड कर दिया था पंजाब हिमाल्याज कुमायो हिमाल्याज और असम और भरंपुत्र हिमाल्याज अभी देखे कि रिवर्स के बीच का जो एरिया है वह यहां पर हम बहुत अच्छे से देख पा रहे हैं इंडस वेय साथर सदलोगे के बीच में पंजाब इसके बाद किमाईयो हिमाल्याजा है आपका सदलोग काली रिवर है जैसे शारदा भी कहते है उसकी बीच में ने आप देख पा रहे हैं A Sketch of Geography and Geology Himalayas Mountain in Tibet Colonel Sir Sidney Burad तो काफी ज़्यादा important है अगर हम Survey of India के context में देखते हैं In-person का contribution 1912 में एक theory दी थी इस theory का नाम था Compression Theory for the Genesis of Himalayas है नहीं हमालयाज किस तरीके से originate हुए हैं, उनका निर्मान कैसे हुआ है तो संकूचन जो सिधानत है वो आपका यहाँ पे Colonel Sidney Burad ने प्रस्तुत किया था अब हर एक जो हमारे हिमालयाज है इन parts को हम यहाँ पर थोड़ा सागे फर्दर समझने की कोशिश करते हैं Punjab हिमालयाज देखिए मैंने यहाँ पे Punjab पुराने वाला कि इंडस और जो सतलुज है हमारा उनके बीच में 560 किलोमेटर लंबी जो mountain range हमारी बनती है इसे कहा जाता है Punjab हिमालयाज जो पंजाब हिमालयाज हमारे हैं वो इंडस रिवर से लेके हमारी सतलुज रिवर तक है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं particularly यह जो एरिया है यह एरिया आपका इंडस रिवर के साथ जो हिमालयाज है और साथ में जो सतलुज है हमारी सतलुज से इंडस तक के इस पूरे एरिया को हम क्या कहते हैं Punjab हिमालयाज जिसमें पीर पंजाल, धोलाधार, लभादाक, जांसकर, यह जतनी भी श्रीणी हैं आपकी, यह सारी के सारी मंजाब एमल्या के अंदर हम काउंट करते हैं. बारेवर वैलेजि के बीच का जो हमारा पूरा हीमाल्याज है, यह कहा जाता है, इसे कहा जाता है पंजाब हिमाल्यास, लद्दाक, पीर पंजाल, दोलदार रेंज, यह सारा इसी का पार्ट है एक इंपॉर्टन जो प्रॉमिनेंट फीचर है कि यहाँ पर जितना भी अपके माउंटेंज हैं, उनका जो स्लोप है, वो काफी स्टीप है स्टीप स्लोप, हमें याद होगा कि कारा कोरम रेंज में, आप कमेंट करके बताइए का कि कौन सा ऐसा माउंटें है, जिसका स्लोप बहुत ही जादा शाप है, और वो पंजाब हिमाल्यास का पार्ट है तो moving ahead की maximum जो rainfall होता देखे, वो आपके western disturbances होता है, ना कि monsoon से, monsoon से यहाँ पर आपको जादा rainfall नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ तक जो बारिश हमारे आती है, वो weak हो जाती है, यह उसके अंदर जो moisture है, वो comparatively कम है The moment अगर हम देखें कि western अगर front से आपकी कोई भी ऐसा airbus जिसके अंदर बहुत सारा moisture है, वो यहाँ पर बिल्कुल बरसेगा, recent की जो floods आई है हमारे 2023 के अंदर, और खासकर जिसमें हिमाचल परदेश पंजाब को काफी नुकसान पहुचाया है, उसका एक बड़ा reason है यह western disturbances का यहाँ पर इस समय आना, so moving ahead, इन्हें कश्मीर हिमालयास, north western हिमालयास भी कहा जाता है, आगे बढ़ते हैं, दूसरा जो हमारा part है, that is, कुमायो हिमालयास, आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, काली जो river है, जिससे सारदा river भी कहते हैं, जो आपके उत्रा खंड और नेपाल के बीच में जो boundary बनाती है, construct करती है, इस river से लेके आपके सतलूज river तक, का जो भी आपका पूरा का पूरा हिमालयास है, इन्हें कहा जाता है, कुमायो हिमालयास है, कुमायो हिमालयास के बारे मैं बात कर रहे हैं, और map पे इससे देखेंगी कि exactly इसका जो extent है, वो हमारी सतलूज river से लेके east में काले river तक, आपके पास क्या है, कुमायो हिमालयास है, और खास बात यह है कि usually जो इसका area है, वो हमारा उत्राखंड के अंदर जादा है, कुमायो जो area है, आपने सुना भी होगा कि उत्राखंड में जो कुमायो region है, कुमायो हिमालया है, घड़वाल हिमालयास, कुमायो हिमालयास, यह सारे इसी के पार्ट है, इसकी कुल लंबाए 320 km, जैसे आपने पहले देखा है वीडियो में, माकिस्मुम जितनी भी rivers हैं आपकी, यहां से originate होती है, गंगा, यमुना, जितनी भी आपकी rivers हैं, जो इंडिया के लिए बहुत ही, इंडिया के अगरिकल्चर या यहां की, जो civilization है, इसके लिए एक बहुत बड़ा supporting system रहा है, वो यहां से originate होते हैं, and one more important thing, आप देख सकते हैं कि बहुत सारी जीले हैं, उत्राखंड में जैसे ने नी ताल, ताल जो शब्द हैं, वो यहां पर हमें देखने को मिलते हैं, सो जो area आप देख पा रहे हैं, सतलुज से, जो शार्दा या काली river है हमारी, जो नेपाल और उत्राखंड की boundary को भी कहीं न कहीं क्या करती है, बनाती है, इस reason को हम कहते हैं, कुमायू हिमाल्याज, कुमायू हिमाल्या, 320 km की इसकी length है, important perspective है कि जितना भी हमारा flood plains है, इंडिया का, उस flood plain की जितनी भी rivers हैं, वो यहीं से originate होती हैं, खासकर गंगा और यमुना, उस perspective में कुमायू हिमाल्याज हमारे लिए बहुत ही important है, काफी सारे glaciers यहां पर हमें देखने को मिलते हैं, बह जिसे आपने देखा होगा उत्राखंड में नैनी ताल, जहां पर भी शब्द आते हैं, ताल, लगभग कुल में आके 300 से 400 की बीच में आपके पास उत्राखंड के अंदर ही lakes हैं, छोटी या उन से थोड़ी सी बड़ी lakes, अब बात करते हैं, नेपाल हिमाल्याज की, देखे लिए कि नेपाल में इसादा पार्ट होने की वजह से इसको नाम दिया गया नेपाल हिमाल्याज, काली जो रिवर है, जिसे हमें बात की थी, जो उत्राखंड और नेपाल के बीच में बहती हैं, वहां से तिस्ता रिवर, जो तिस्ता रिवर यहां पर आप देख पा रहे है और काली रिवर यहां पर है आपके पास, मैं इसे रेड से कर देता हूँ यहांपर, यह जो पार्ट है हमारे पास, this is our Nepal, मौं बात कर रहे हैं हमारे, नेपाल है, हमारे हमारी हमाल्यास की, जिसका extent, शार्दा यह जो हमारी काली रिवर है, वहां से तिस्ता रिवर तक, यानि कि आपका ये पूरा का पूरा जो हिमालियास है तिस्था रिवर तक इस पूरे एरिया को हम क्या कहते हैं नेपाल हिमालियास कहते हैं खास बात ये है कि Elevation अगर हम उचाई की बात करें तो यहां पर 8,000 मीटर की हमें क्या देखने को मिलती है पीक्स देखने को मिलती है उत्री उचाई यानि हमारे काफी हाई जो mountains है यसे की Mount Everest Annapurna ये सारी के सारी हमें इस पार्ट में देखने को मिलती है length भी बहुत बड़ी है अगर हम देखें यहाँ पर हिमालयास के regional division में 800 km की length है जो काफी बड़ा भाग है यह हमने डिस्कस कर लिए कि Mount Everest और Annapurna भी यहीं पर हमें देखने को मिलती है In the last हम बात कर रहे हैं असम हिमालयास की तिस्ता और भरंपुत्रा के बीच में जो हमारा reason है इस reason को हमने कहा है असम हिमालयास असम और नाचल परदेश सिक्किम, मुटान इस particular पार्ट में हमें देखने को मिलता है इस पार्ट को हम कहते हैं असम हिमालयास इसको तिस्ता नदी से यहीं जो हमारी तिस्ता रिवर है इरिया आपका cover होता है असम हिमालयास में इसके सबसे उची जोटी कंजन जंगा देखिए इंडिया, सिक्किम इंडिया में सिक्किम, अरुनाचल परदेश, असम और साथ में अगर हम बात करें टोटल तो बुटान भी इसका पार्ट है बहुत ज़्यादा forest है इस एरिया में extensive forest है क्योंकि monsoon काफी strong रहता है इस particular part में और एक another जो important factor होता है that is zoom krishy यानि एक जिगे पर कुछ चीज़ें बहुई उसके बाद उसे काट लिया गया फिर यूजकरा आगे बढ़ गये, जंगल साफ किया फिर आगे बढ़ गये, that is slash and burn agriculture स्रिणी पुराड ने ना केवल हमारा regional distribution किया था हिमालयास का, but he also divided हिमालयास based on some human lines उन divisions को उन्होंने नाम दिया horizontal distribution of हिमालयास देखिए, अगर हम हिमालयास को यहाँ पर देख पा रहे हैं, एक image हमारे पास यह है, एक image हमारे पास यह है, तो जो सबसे पहले आता है हमारा part जो सबसे पहले टकराया था वो यह part है आपका यानि यहाँ पर हमारे पास तिबवतनिया eurasian plate है यह हमारी Indian plate move कर रही है इस direction के अंदर नौर्थ की तरफ यहाँ पर eurasian plate यह Indian plate तो जो सबसे पहली हमारी peak बनती है, वो होती है हमारी Trans Himalayas वाला जो line है अब Trans Himalayas और Greater Himalayas जो हमारे Great Himalayas है इनके बीच में जो line है इस line को कहते हैं I.S.Z Indus, Sanko, Satcharjone जो है, या Indian Satcharjone जिसके अंदर Karakoram, Ladakh, Zanskar, Kailash यह हमें peaks देखने को मिल जाएंगी After that अगर हम थोड़ा सा नीचे जाएं तो हमें यहाँ पर नजर आ रहा है M.C.T. M.C.T. है Main Central Thirst यह देखें, Higher Himalayas और Lesser Himalayas के बीच में जो divide करते हैं This is our Lesser Himalayas यह हमारे पास Higher Himalayas है और इनके बीच में जो यह part है यानि यह division है यह fracture है इसको नाम दिया गया M.C.T. यानि Main Central Thirst और इसके बाद आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं MBT MBT मतलब Main Boundary Thirst MBT देखें आप कहां पर हैं इनके बीच में जो यह आपको division नजर आ रहा है यह gap नजर आ रहा है इसको नोने नाम दिया गया MBT यानि Main Boundary Thirst मध्य हिमालिया को शिवालिक हिमालिया से विभाजित करने वाली रेखा जिसके अंदर हम धोलादार पीर पंजाल इन ranges को देख पाएंगे और बहुत सारी valleys हैं जहां पर आपको बहुत सारी green देखने को मिलेगी कश्मीर में वर्ग कहते हैं जिनें उत्राखंड में बुग्याल कहते हैं पयार कहते हैं वो रीजन आपको यहीं पे इस इस पर्टिकुलर रीजन में देखने को मिलेंगे यह जो पार्ट आपको नजर आ रहा है अब जैसे ही हमारे बात आती है plains की यानि यह हमारे plains है और यह हमारी जो शिवालिक्स है इन दोनों के बीच में हमारे पास एक range या सुरी एक fault line आती है जिसे कहा जाता है HFF Himalayan Front Fold Himalayan Frontal Fold HFF यहाँ पर हमारे पास plains आ गए और plains के बीच में सबसे पहला हमारा जो fault आता है इसको नाम दिया गया HFF So this was Regional Division and Horizontal Distribution या Division of Himalayan आ आप्सा सार-सिड्सीदी अप्सारी है वह इंपॉर्ट इम्पॉर्टन कोशएं है Next we'll do SP Chattarji जो इंडियन है उनके द्वारा जो किया गया हमारा Regional Distribution of Himalayan थांकियो सो मच स्टे तुने और मिलते हैं आप से नही लेक्शर झाल झाल